प्लेज़ प्लेज़ नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आर जे लव और आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल टेक असिस्टेंट फर वर्ल्ड कैसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी को मैं अपना स्टेट होगी मुझे शर्दी हो गई है और मेरा पैर भी कुछ दिलों से नहीं चल पा रहे थे यानि कि मैं बैठ भी नहीं पा रहा था लेकिन अभी आप लोग के दुआ और प्यार से मैंने दवाई वगएर अच्छे से करवाया जिसकी वज़र से मेरे जो पैरों की तकलिफ है वह आज की वीडियो बड़ी ही कमाल की होने वाली है आज के वीडियो में हम आफ लाइन हिंदी जोक्स कैसे बढ़ सकते हैं इसके बारे में देखेंगे तो चलिए ज्यादा देर नहीं करेंगे सीधा करेंगे वीडियो को स्टार्ट नमश्कार दोस्तों हर दम हर पल देखती र अब वाली हम बढ़ चुका है तो हम जो है हिंदी जोक्स को उपन करेंगे लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन ने प्रवाइट करवाजंगा वहां से आप इसको डाउड़ कर सकते हैं तो पहले यहां से हम बैक टेलेजेंगे ठीक है तो हम पहला पहला जो हमारे कर्सर है वह है हिंदी जोक्स में ठीक है अब यहां से हम लेट रट रट करेंगे ठीक है तो हम यह एक में यहां से पूरा नीचे कर लेते हैं तो पहले हम बैक बटन के ऊपर से नहीं ओवर्वी बटन के ऊपर से हम टॉच करेंगे तो दिखें ओवर्वी बटन के जस्ट ऊपर में है मैंनू जोक्स इमेज़ इमेज़ इन डेगरीज तो तीन ओप्शन से क्या है जोक्स इमेज़ इन डेगरी तो पहले मैंनू देख लेते हैं और यह ऑफ-laiन है डेक एट आप अपर बताया था हमें आपको और मैं हें क्लिक के लिया आप फॉट सेप करेंगे तो पहला है यह करशा हर हमारी हिंदी जोक होते है तो हमें सुन लेते हैं ठीक है तो टीचर ने पपू से पोचा कि बेटे ये बताओ कि अगर तुमारे पास में दो आम हैं और आपने दोनों आम खा लिये तो आम के पास क्या बचा तो पपू खहता है कि सर मेरे पास आम की गुठ्णी बची तो बड़ा ही कमाल का जोग अब ही जोग अफ़दे दे पर है तो पहला है उसका जोप्शन हैंगे रेट अराइप अरेट इसमें नहीं है ठीक है तो अम ज्यादा नहीं देखेंगे जो जो काम की चीजिये वही देखेंगे आप इस जोक पर आप क्लिक मत करें गाए लेकिन फिर फिर मैं कलिक दिखा जाता हूं आपको देखे तो जोक में कुछ आते हैं लेकिने लेकिने टॉप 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 धूप तब आप अच्छे जोक है एहां टीक है देखे एक बार संता जंगल से जा रहा था उसे एक चुड तो यह है कि 45 जोग है तो हमें सबसे जादा जोग कहा हम बताता हम आपको हमें मिलेंगे है काडेग्री में लिए इमेज गया है फोटो जेखे है तो फोटो जाने है लेकिन इमेजिस आपको किसी देखेंगे ज आप इसको ऑल-lijn करेंगे त्थीक जब आप चैनित में तब हम हिंदी पेलेंगे तरह आपको ने फोटो जांगे फोटो बिलेंगे ठिक है तो हम Categories को देखेंगे, ठीक है, Categories में बहुत सारे Categories है, तो चलिए अब हम Categories में पहले देखने कितने ठाएं 34 Categories है, ठीक है, Jokes के यहाँ पर 34 Categories है, तो 34 Categories में हम देखते हैं, पहला करी तो मैं आपना करसर जो है, सीधा हिंदी जोक्स में लेके जाता हूँ तब पहला जो है, कौज जोक है, एडमेंज जोक्स, यानि कि जो एडमेंज होते हैं, तो यह उनका जोक है 55 जोक्स, यानि पंचबन जोक आडमेंज के अखबर विर्बल जोक्स इसमें 35 है ऑसम जोक्स जोए 170 है बार जोक्स है विखारी जोक बोई एंड गर्ल सलेब्रिटी कूल जोक देशी जोक डॉक्तर डॉक्तर डबल मीनिंग जोक फैमली जोक पनी जोक हरियानमी जोक हजबेंट वाइब जोक इंसर जोक जीजा साली जोक केज़िवाल लॉयर लवर मस्कीटो मुनभाइन सर्किट नॉटी नेता लीडर नॉनवेज जोक प्पू ये पुलीस पूर रजमी शंतज शराबी तिली तो इतने सारे जोक हैं ठीक है तो हम सबसे पहला को देख लिए अगर हम पहला वाला कि आखर ने किसे पढ़ना है तो पहला वाला को अगार अगर आप देख लेंगे तो आप ज्यrift वाक्त क्लिक कर दिया है थीक है तो हमने जैसे एडमें जोक में क्लिक किया तो पचपंट जोक समाने सामने हैं तो मैं आपको इस केडिगरी को बस एक्सपोर करके दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी दोस्तों तो जलिए इंसल्ट की हत मम्मी चाव सब्जी लेकर आओ मतलब अगेडमिन सब जिफी लेने जाएगा मम्मी जा रहा है कि नहीं वर्ना चप्पल से क्लेस्बुक कफूत और जारों से वाजसएग की चुड़ल निकाल दूँगी लाओ छोला देखिए तो यह बड़ा ही प्यारा सा जोक है जिसका हम पढ़े है तो अब भाई आप जोक तो आरजे सर ने बता दिया अब इसको शेयर कैसे करेंगे ठीक है तो आप चाहें तो कहीं पर आप्शन तरास मत कीजिए सीधा आपको जैसी वह एडमिन के जो भी जोक्स पर आप एक बार करसर कीजिए उसके बाद में बनाई है उसके कापी कर दीजिए ठीक है कापी करके आप असको कहीं पर भी आप शेयर कर सकते हैं ठीक है और नहीं तो देखिए एडिट है लाइक कापी शेयर ठीक है तो आप यह भी कर सकते हैं ठीक है बाकी सब तो सेम है बस आपको एक आपने पती को रसोई घर से बरतन धोने में मदद के लिए पुकार रही थी पर उसे कोई जब नहीं मिला जब अपने पती को देखने बेड रूम में गई तो पती थककर अपने ओफिस के फाइलों के उपर सोया हुआ था वो उसके पास गई और पती के निर्दुश चेहर को प्यार से सहलाया और चपाज मारा पती हर बढ़ाकर उठा और पूच्छा क्या हुआ फिर पत्नी ने उसे उसका फोन दिखाया जिसमें लिखा था लेकर के आउंगा अगर आप लोग अच्छा रिस्पॉंस देंगे मेरी चैनल को तो इस चैनल पर नहीं आएगा लेकिन हाँ दूसरे चैनल पर मेरा जोक्स में लेकर क्या हूंगा तो उमीद है कि आज की वीडियो आप लोग को बहुत पसंदाया होगा भया वीडियो प्रेंट बॉक्स में जरूर बताना और हां कोई कमी हो तो भी बताना इसी के साथ डीजिये आर्जी लव को इजाजत हर दम हर पल देखती रहिए टेक असिस्टिन फर वर्ड नमस्कार